किसान भाइयों, अगर आप गर्मी वाला टमाटर अपने खेतों में करना चाहते हैं उसकी खेती तो आपको किस महीने में करना है? तो दोस्तों, मैं बता दूं कि आपको जनवरी माह में रोपाई कर देना है, लेकिन आपको ध्यान रहे किन सावधानियों के द्वारा आपको लगाना है टमाटर। टमाटर लगाने का सही टाइम इस समय आप जनवरी चल रही है दोस्तों, इस समय आप अपने खेतों में नर्सरी लगा सकते हैं। इसके बाद में जब आपका पौधा एक महीने का हो जाए तो लास्ट फरवरी तक अपने खेतों में रोपाई कर सकते हैं। लेकिन आपको बहुत सी सावधानियां अपनानी है कि किस तरह से आपको लगाना है ताकि आपका फल जो है टमाटर का वो ख़राब ना होने पाए। तो दोस्तों, आपको तीन फुट पर आपको बेड बना लेना है। बेड के द्वारा आप जब टमाटर लगाओगे तो आपका जो पौधा है वो ऊपर ही रहेगा, फल भी ऊपर रहेंगे। लेकिन आपको मैं बता दूं, एक काम और करना है दोस्तों, डंडों के सहारे आपको पौधों को रोकना है। इसके बाद में आप रस्सी से या तार से अपने पौधों को और उस डंडों को बांध दीजिए एक में। इससे क्या होगा, आपका पौधा नहीं झुकेगा और जो फल रहेगा टमाटर का दोस्तों वो ऊपर ही लटकता रहेगा। इससे क्या होगा कि उधर मार्च, अप्रैल और मई महीने में जो हमारे मिट्टी का यानी धरती का तापमान रहता है वो 45 और 50 डिग्री तक पहुंच जाता है। इससे धरती में बहुत ज़्यादा तपन हो जाती है। अगर आपका फल उस मिट्टी पर रखा रहेगा दोस्तों तो आपका फल ख़राब हो सकता है। अगर इस तरह से आप बांध के रखोगे तो आपका फल उस उमस भरी गर्मी से उसको राहत मिलता रहेगा, हवा हवा उसको मिलती रहेगी। तो इस तरह का आप टमाटर की खेती कीजिए दोस्तों। लेकिन आपको मैं बता दूं कि आपको सही वैरायटी का चयन करना है। अगर आप गर्मियों के महीने में टमाटर लगाना चाहते हैं तो आप सिजेंटा कंपनी का साहू आप ला करके और नर्सरी लगाइए और टमाटर से बम्पर मुनाफा आप लीजिए। अगर मेरी जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी तक जिन भाइयों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो कृपया सब्सक्राइब करके बेल आइकन कंडे को प्रेस कर लें। धन्यवाद।